लोग अक्सर कहते हैं कि टाइम इज़ मनी, लेकिन ऐसा नहीं है। आप खोया हुआ पैसा आसानी से कमा सकते हो, लेकिन खोया हुआ वक्त कैसे वापस कमाओगे? सच ये है कि टाइम की कीमत पैसे से कई गुना ज़्यादा होती है, लेकिन हम में से बहुत से लोग इसकी वैल्यू तब तक नहीं करते जब तक बहुत देर ना हो जाए। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस तरह से अपने टाइम को बेटर तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। इस वीडियो के एंड होने तक आपको पता लग जाएगा कि आप किस तरह से अपने दिन के सारे इंपॉर्टेंट काम और अपने गोल्स पर काम करने के लिए टाइम कैसे निकाल सकते हो। तो आइए एक एक करके उन स्ट्रेटेजीज के बारे में जानें जिनकी हेल्प से आप अपनी लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हो। Number one, calculate monetary value of your time. Let suppose आप एक महीने में चौवालीस हज़ार कमाते हो, आप महीने में बाईस दिन काम करते हो और एक दिन में दस घंटे काम करते हो। ऐसे में आप रोज़ के दो हज़ार कमा रहे हो और एक घंटे के लिए दो सौ रुपये कमा रहे हो। अब अगर आप दिन के चार घंटे मूवीज़ देखने या सोशल मीडिया यूज़ करने में गवा देते हो तो आपने अपना आठ सौ रुपये वेस्ट कर दिया। मान लो कि आपको कहीं दूर जाना है जहाँ पर ट्रेन से पहुँचने में दो दिन लगते हैं, लेकिन एयरप्लेन से सिर्फ सात घंटे लगेंगे। दूसरी तरफ ट्रेन से जाने के लिए आपको पंद्रह सौ रुपये देने होंगे, जबकि एयरप्लेन से जाने में आपको छः हज़ार। ऐसे में आपको लग रहा होगा कि ट्रेन आपको सस्ती पड़ेगी, लेकिन अगर आप घंटे के दो सौ रुपये कमाते हो तो ट्रेन से जाने में आपको थोड़ा कैलकुलेशन कर लेते हैं। ट्रेन का किराया पंद्रह सौ प्लस जाने के दो दिन यानी फोर्टी एट आवर्स मल्टीप्लाइड बाय आपका पर आवर जो आप कमाते हो दो सौ रुपये, मतलब नौ हज़ार छः सौ रुपये हो गए। तो पंद्रह सौ प्लस नौ हज़ार छः सौ हो गए ग्यारह हज़ार एक सौ रुपये। दूसरी तरफ एयरप्लेन से जाने में आपको छः हज़ार रुपये एयरप्लेन का किराया प्लस सात घंटे जो आपको आने जाने में लग रहे हैं, उस हिसाब से ये हुए चौदह सौ रुपये, जो कि टोटल होते हैं सात हज़ार चार सौ रुपये। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि प्लेन से जाना आपके लिए फ़ायदेमंद क्यों है। जब आप अपना ज़्यादा टाइम बचाते हो तो आप उस बचे हुए टाइम में ज़्यादा पैसा भी कमा पाते हो, आप अपने गोल्स के ज़्यादा करीब पहुंच पाते हो, जिसकी वजह से आप लॉन्ग रन में दूसरे के मुकाबले काफ़ी आगे चले जाते हो। आइए एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो कि आप नेटफ्लिक्स पर पैसे देकर मूवीज़ देखने के बजाय इलीगल साइट से मूवीज़ डाउनलोड करके देखते हो। ऐसे में आपको लग रहा होगा कि आप फ्री में एंटरटेनमेंट ले रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको एक मूवी डाउनलोड करने के लिए आधा घंटा लगेगा, फिर उसे ढाई घंटे देखोगे। इस तरह से एक मूवी देखने में आपके तीन घंटे खर्च होते हैं। अगर आपके एक घंटे की कीमत दो सौ रुपये है तो एक मूवी देखकर आप अपने छः सौ रुपये का नुकसान कर रहे हो। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सारे एंटरटेनमेंट छोड़कर बस सारा दिन काम करने में लग जाओ। मैं आपको बस दिखा रहा हूँ कि टाइम कितना कीमती है। जब आप नेक्स्ट टाइम इस तरह से कहीं पर अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो तो आप खुद से पूछिए, अगर मुझे इस काम को करने के लिए पैसे देने होते तो भी क्या मैं इस काम को करता? एक और एग्जाम्पल लेते हैं। अगर आप हर रोज़ INSTAGRAM पर दो घंटे बर्बाद करते हो तो आप खुद से पूछो, अगर मुझे दो घंटे INSTAGRAM यूज़ करने के चार सौ रुपये देने होते तो भी क्या मैं इसे यूज़ करता? अगर आपको आंसर ना में मिले तो समझ जाओ कि ये काम आपको नहीं करना चाहिए। दूसरी तरफ अगर आप अपनी फैमिली के लिए तीन घंटे स्पेंड कर रहे हो तो भी आप खुद से पूछो कि अगर मुझे अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए छः सौ रुपये देने होते तो क्या मैं ये काम करता?
इस केस में आपका आंसर यस मिलेगा। यह आपकी लाइफ की एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके लिए अगर आपको पैसे देना पड़ते हैं तो भी आप दे देते। ये वो काम है जिसे करने में आपको अपना टाइम स्पेंड करना चाहिए। Number two, categorize your time. अब मैं आपको एक सिंपल सा फ्रेमवर्क बताने जा रहा हूँ जिससे आप ये डिसाइड कर पाओगे कि आपको किस काम को पहले करना चाहिए और किस काम को बाद में। इसके लिए आप सबसे पहले एक एक्स और वाई एक्सिस बनाओ। एक्स एक्सिस पर अर्जेंसी और वाई एक्सिस पर इंपॉर्टेंस लिखो। इस तरह से फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो काम आते हैं जो अर्जेंट भी है और इंपॉर्टेंट भी। ये वो काम है जिनको करने से आपको लॉन्ग रन में फायदा होगा, जिनका पूरा करने की डेडलाइन भी नज़दीक आ रही है। इन कामों को आपको सबसे पहले पूरा करना चाहिए। दूसरे क्वाड्रेंट में आते हैं वो काम जो कि इंपॉर्टेंट तो हैं लेकिन अर्जेंट नहीं है। ये वो काम है जिन्हें करने से लॉन्ग रन में आपको फायदा तो होगा, लेकिन इन्हें करने की अभी कोई स्पेसिफिक डेडलाइन नहीं है। एक बार आपके अर्जेंट और इंपॉर्टेंट काम पूरे हो जाएं तो आप सेकंड क्वाड्रेंट के काम को पूरा करने में लग जाओ। इसमें एक्सरसाइज करना, बुक्स पढ़ना और अपनी स्किल्स पर काम करना आ सकता है। तीसरे क्वाड्रेंट में आते हैं वो काम जो ना तो अर्जेंट है और ना ही इंपॉर्टेंट। इसमें मूवीज देखना, गेम्स खेलना, INSTAGRAM यूज़ करना आ सकता है। इस काम को आप तभी कीजिए जब आपके पास कुछ करने के लिए ना हो। लास्टली फोर्थ क्वाड्रेंट में आते हैं वो काम जो कि अर्जेंट है लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। ये वो काम है जिन्हें पूरा करने की डेडलाइन नज़दीक आ रही है, लेकिन इन्हें पूरा करने से आपको लॉन्ग रन में कोई फायदा नहीं होगा। इन कामों को आप डेलीगेट कर सकते हो, यानी किसी और से करवा सकते हो। Number three, how to delegate effectively. आइए डेलीगेट करने के लिए आपको एक इंटरेस्टिंग मेथड बताता हूँ। इसके लिए आप सबसे पहले ये कैलकुलेट करो कि आपके एक घंटे की वैल्यू क्या है। पहले के एग्जाम्पल में हमने देखा कि अगर आप महीने में चौवालीस हज़ार कमा रहे हो, महीने में बाईस दिन काम कर रहे हो और एक दिन में दस घंटे काम कर रहे हो, तो आपके एक घंटे की कीमत होगी दो सौ रुपये। लेट सपोज आप ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हो कि आपको खाना बनाना चाहिए या फिर बाहर से कुछ हेल्दी मंगा कर खा लेना चाहिए। यहाँ पर आप ये कैलकुलेट करो कि खाना बनाने में आपको टोटल कितना टाइम लगेगा। लेट्स से कि तीन बार खाना बनाने में और बर्तन साफ करने में आपको टोटल पाँच घंटे का टाइम लगता है। ऐसे में आप तीन बार खाना खाने के लिए हज़ार रुपये का टाइम स्पेंड कर रहे हो। साथ ही खाना बनाने के लिए आपको सब्जी, गैस, मसाले और बर्तन साफ करने के लिए साबुन भी लेना होगा। इन सब के खर्चे को अगर आप ऐड कर दो तो आप देखोगे कि आपको एक दिन में खाना कुछ बारह सौ का पड़ता है। अब आप खुद से पूछोगे क्या आप बारह सौ रुपये से कम में बाहर से तीन बार का खाना मंगा कर खा सकते हो? अगर आपको आंसर हाँ में मिले तो आप खाना बाहर से मंगा कर खा लो। साथ ही अगर आपके पास कोई छोटा मोटा काम है जिसे पूरा करने के लिए एक घंटा लग सकता है और आप उसे दो सौ रुपये से कम में किसी और बंदे से करवा सकते हो, तो आप ये काम उससे करवा लो और अपना टाइम बचा लो। अगर आपको अपना रूम पेंट करना है तो इसमें टोटल तीन घंटे का टाइम लग सकता है, तो इस केस में आपका छः सौ रुपये का टाइम वेस्ट हो रहा है। अगर आप किसी दूसरे बंदे को चार सौ रुपये देकर यह काम करवा सकते हो तो आप इसे डेलीगेट कर दो, उससे करवा लो। इस तरह से आप अपने सारे काम और टाइम को बेटर तरह से manage कर सकते हो। आपको हर दिन 86,500 सेकंड्स मिलते हैं। अगर आप इन सेकंड्स को पैसों की तरह ट्रीट करना शुरू कर दो तो आपको इनकी वैल्यू समझ में आ जाएगी। अगर आपका एक दोस्त आपको कॉल कर दे और आपको वहां अपना एक घंटा देना हो तो आप खुद से पूछो, अगर मुझे इस दोस्त से बात करने के लिए दो सौ रुपये देने होते तो भी क्या मैं इस कॉल को उठाता?
अगर आपको इसका आंसर ना में मिले तो आप समझ जाओ कि ये उतना इंपॉर्टेंट काम नहीं है। सिर्फ उन्हीं कामों को कीजिए जिन्हें करने के टाइम आप उनमें लगाए गए सेकंड्स जितने पैसे कमाने के लिए रेडी हो। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि वो कौन सा काम है जिस पर आप आज से अपना मैक्सिमम टाइम दोगे। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी सी भी इससे हेल्प हुई हो, तो कमेंट में यस ज़रूर लिखना। इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मेरी वीडियोस आपकी हेल्प कर रही हैं। और इसे लाइक ज़रूर करना ताकि मुझे पता चल जाए कि यहाँ तक कितने लोगों ने देखा है। yebook app आप डाउनलोड कर सकते हो, वहाँ पर time management पर बहुत सारे बुक्स हमने अपलोड किए हिंदी में। अब अगर आप मेरे एक सरकास्टिक वीडियो देखना चाहते हो ओवरऑल पर्सनल डेवलपमेंट पे, तो राइट साइड वाली वीडियो पे क्लिक करो। और अगर आप time management की और एडवांस टेक्निक जानना चाहते हो तो लेफ्ट साइड वाली वीडियो पे क्लिक करो। Finally, you guys are amazing. Keep reading, keep learning, keep growing. Thank you for watching.